तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर डबल टैप किया और मेरा फ़ोन जो है बंद हो गया। एंड मैं यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगा कर डबल टैप कर रहा हूँ, मेरा फ़ोन बिना पावर ऑफ किए यहाँ पर बटन दबाए ये बंद हो रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं फिंगरप्रिंट लगा रहा हूँ, तो ऐसे कुछ ये वर्क करेगा आपका मोबाइल फ़ोन। तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि वीवो के T two X mobile phone में आप ये सेटिंग कैसे कर सकते हो। तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा अपने फ़ोन की। सेटिंग में जाने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शॉर्टकट एट एक्सेसिबिलिटी, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्मार्ट मोशन का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। एंड फिर आपको smart screen on and off यहाँ पर क्लिक करना है। एंड दोस्तों ये जो ऑप्शन रहेंगे ये बंद रहेंगे पहले, तो आपने इन दोनों ऑप्शंस को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों ये आपका सेटिंग जो है ऑन हो जाएगा।